गाइस मुझे रैबिट से रिलेटेड कुछ रैबिट के खान पान से संबंधित कमेंट देखने को मिल रहे थे, जैसे सूफिया जैसलम, इनका कहना है कि सर हमें अपने खरगोश को कौन सा नरम चारा अनलिमिटेड मात्रा में देना है, प्लीज़ बता दीजिए जिससे हमारी कन्फ्यूजन दूर हो सके, क्योंकि मैं सभी नरम चारा मार्केट से खरीद कर लाती हूँ और वही खिलाती हूँ। तो अगर आप बता देंगे तो मैं सही तरीके से नरम चारा लाकर खिलाऊंगी तो उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि मेरे आसपास खेत खलिहान नहीं है जहां मैं रहती हूं। सर इससे हमारे जैसे काफ़ी लोगों की हेल्प भी हो जाएगी और उन्हें जानकारी हो जाएगी तो वो भी अपने रैबिट को अच्छे तरीके से रख पाएंगे। Please sir help me. और बैरवा, इनका कहना है कि क्या हम mungfali के पत्ते खरगोश को खिला सकते हैं अनलिमिटेड? हमारे खरगोश खाते हैं mungfali के पत्ते। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ बहुत ही इजी और सरल तरीके से एक बार फिर से देखने और जानने वाले हैं कि खरगोश को क्या-क्या चीज़ें खाना पसंद होता है और क्या-क्या चीज़ें हम रैबिट को ज़्यादा दे सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें कम खिला सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें खाने से रैबिट को क्या दिक्कत होगी और कम चीज़ें खाने से क्या दिक्कत नहीं होगी या क्या उससे भी दिक्कत होगी, इन सब बातों का सोल्यूशन आपको आज इस वीडियो में मिलने वाला है। तो इसलिए गाइस आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखें और अगर आप आधी अधूरी जानकारी लेकर जाएंगे तब आपका कन्फ्यूजन भी दूर नहीं होगा और आप अपने रैबिट के साथ कहीं ना कहीं नाइंसाफ़ी करेंगे और उसे उल्टा सीधा डाइट देंगे जिससे उसे प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए गाइस ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि क्या हम अपने खरगोश को mungfali के पत्ते अनलिमिटेड मात्रा में दे सकते हैं या नहीं। तो गाइस जैसा कि मैं अपने सभी वीडियोज में आप सभी को बताता रहता हूं और जो आप लोगों ने अगर मेरी वीडियोज पहले देखा हुआ है तो जानते भी होंगे कि मैं किसी भी वीडियोज में ये नहीं कहता हूं कि हरा नरम चारा अपने रैबिट को अनलिमिटेड मात्रा में देता है, चाहे वो भले ही रैबिट के लिए कितना भी सेफ क्यों ना हो। गाइस चाहे वो mungfali के पत्ते हो या पत्ता गोभी के पत्ते हो, फूल गोभी के पत्ते हो या फिर वाटर स्पिंच यानी करेमुआ हो या पालक हो, कोई भी हरा नरम चारा आपको कभी भी अनलिमिटेड मात्रा में अपने रैबिट को नहीं देना है। और रही बात mungfali या उसके पत्ते खिलाने की, तो आप mungfali भी अपने रैबिट को खिला सकते हैं और उसके पत्ते भी खिला सकते हैं, बट आपको अनलिमिटेड मात्रा में भूल कर भी नहीं देना है, एक लिटिल अमाउंट में देना है और दो से तीन परसेंट के हिसाब से ही देना है, वरना कोई भी नरम चारा या कोई भी हरी सब्जी वगैरह अगर बार बार और बहुत ज़्यादा आप अपने रैबिट को खिला देंगे या अनलिमिटेड मात्रा में खिला देंगे तब उससे गैस की समस्या हो जाएगी, उसका पोटी पतला हो जाएगा, जिसके वजह से उसे काफ़ी सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा और उससे पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है और आपका रैबिट डिप्रेशन में जा सकता है और ज़्यादा परेशान होने की वजह से वो खाना पीना बंद कर सकता है और उसकी जान भी जा सकती है। और रही बात खरगोश को mungfali के पत्ते या कोई भी हरा नरम चारा अनलिमिटेड मात्रा में देने की, तो आप भूल कर भी बिल्कुल भी और कभी भी कोई भी चीज़, कोई भी नरम चारा अपने रैबिट को अनलिमिटेड मात्रा में ना दें, क्योंकि ये सब चीज़ें रैबिट के लिए अनलिमिटेड मात्रा में देना ठीक नहीं है। तो गाइस जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये सब चीज़ें आप बदल बदल कर इसी तरीके से हरी घास और हे आप सिर्फ अनलिमिटेड मात्रा में अपने रैबिट को दे सकते हैं। हे मतलब होता है सूखी घास, जिसे आप ऑनलाइन भी परचेस करके दे सकते हैं, या हे अपने घर पर दूबा घास को या किसी भी अच्छे घास को काट कर छाए में सुखाकर कड़ा करके बना सकते हैं। और रैबिट को खिलाने वाला है यानी सूखी घास कैसे बनाई जाती है, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, जहां आपको डिटेल्स में जानकारी भी मिल जाएगी। और मैंने काफ़ी चीज़ों रैबिट को खिलाते पिलाते हुए दिखाने की भी पूरी कोशिश की है। और गाइज कौन कौन सी हरी पत्तियाँ, हरी सब्जियाँ, फल, ड्राई फ्रूट, पैलेट्स, ये सब चीज़ें कब कैसे कितनी मात्रा में और कैसे खिलाना चाहिए, क्या क्या चीज़ें रैबिट के लिए सेफ है, क्या अनसेफ है, इन सभी टॉपिकों पर और भी तमाम कई वीडियोज मैंने बनाया हुआ है, जिसमें मैंने काफ़ी चीज़ों को खिलाते हुए दिखाने की भी कोशिश की है। तो आप जाकर सीरियल से मेरे उन वीडियोज को देख लीजिए, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और उसी तरीके से आप अपने रैबिट को मैनेज करने की पूरी कोशिश करें। और गाइस आप लोग दूबा घास और अल्फा अल्फा है, तिमोथी घास, जई घास, यही सब चीज़ें देने की आप अपने रैबिट को ज़्यादा कोशिश करें। ये सब चीज़ें रैबिट के लिए पूरी तरीके से सेफ है और इसे खाकर रैबिट हमेशा हेल्दी रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। और गाइस एक खास बात कि आप लोग कभी भी अपने रैबिट को पानी पिलाने से ना चूकें और उसे पानी देना ना भूलें, क्योंकि आपका रैबिट जितनी भी चीज़ें खाएगा पिएगा, अगर पानी बराबर पीता तो वो उसे अच्छे तरीके से डाइजेस्ट होगा और वो सभी खाया पिया हुआ चीज़ आसानी से पचा पाएगा। क्योंकि आप सभी को पता है कि रैबिट जो भी चीज़ें खाते पीते हैं उन्हें हजम करके ही निकालना पड़ता है, क्योंकि रैबिट उल्टी नहीं कर पाते हैं। बाकी गाइज आप खुद ही समझदार हैं। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई वीडियो में खरगोश की किसी और नई समस्या पर बात करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद।